जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं CBI सीधी भर्ती 2020 के बारे में, जो कि रिसेंटली जारी की गई है और जिसमें कि ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप सब लोग जान पाओगे कि कौन लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं और कौन लोग आवेदन नहीं कर सकते। तो दोस्तों यहाँ पर जानकारी देने से पहले जो आपका इस वीडियो का जीके का क्वेश्चन है वो जान लेते हैं, इसके बाद बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो आपका सवाल है, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो आपके ऑप्शन है, option A Jawaharlal Nehru, option B Rabindranath Tagore, option C Bal Gangadhar Tilak और ऑप्शन डी व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बता देना है और साथ ही आपको वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं इस भर्ती के बारे में। तो पहले आप यहाँ पर थोड़ा शॉर्ट में जान लीजिए, फिर प्रत्येक जानकारी Official Notification से मैं आपको कंफर्म कराऊंगा। नेम ऑफ the organisation आपका central bureau of investigation है। जॉब कैटेगरी आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। डेजिग्नेशन, तो यहाँ पर जो आपकी पद पर भर्ती निकली है वो है आपकी डिप्टी इंजीनियर। सैलरी यहाँ पर आपको क्या दी जाएगी वो आपको Official Notification में आगे जानने को मिल जाएगा। टोटल वैकेंसी आपकी दो निकाली है। जॉब लोकेशन आपकी दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, यानी कि इनमें से किसी भी जगह पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है। और अंतिम तिथि आवेदन करने की आपकी विद इन सिक्सटी डेज है, जब ये भर्ती अनाउंस की थी उसके सिक्सटी डेज के बाद तक। और लास्ट डेट इसकी जो तय की गई है वो आपको थंबनेल में देखने को मिल जाएगी, जो कि आपकी बारह मई दो हज़ार बीस होने वाली है। अब चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है और जैसे ही आप यहाँ से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ऑप्शन खोलते हो तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा filling up the post of deputy adviser civil engineering. तो यहाँ पर जैसे ही आप ये PDF ओपन करोगे तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि आपकी ये भर्ती निकली है। बट यहाँ पर सबसे ज़रूरी जानकारी है कि इस ये डेप्यूटेशन बेसिस पर है, यानी कि इसमें फ्रेशर कैंडिडेट आवेदन नहीं कर सकते। जो कैंडिडेट पहले से स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर काम कर रहे हैं वही लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। और ये जानकारी सुन के मैं भी आपको बुरा लगा हो, बट मेरा काम ये है कि इसमें मैं आपको सभी तरह की जॉब प्रोवाइड कराऊं, क्योंकि चैनल को जो फ्रेशर कैंडिडेट है वो भी देखते हैं और जिनके पास हायर क्वालिफिकेशन है वो भी देखते हैं। इसलिए मैंने सोचा क्यों नहीं जानकारी आप लोगों तक शेयर कर दी जाए। बट अगर आप फ्रेशर हो और आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप इसको शेयर कर दें अपने ग्रुप में, ताकि ये जानकारी उन लोगों तक पहुँचे जिन लोगों को एक्चुअल में इसकी आवश्यकता है और वो लोग इसमें अप्लाई करके अपना प्रमोशन करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो आपको सैलरी दी जाएगी वो पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनतालीस हज़ार सौ रुपये होगी। और जो आपकी पैलेस ऑफ पोस्टिंग है वो भी आप यहाँ से देख सकते हो। इसी में आपको यहाँ पर नीचे आकर के एग्जैक्ट जो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो देखने को मिलेगा। नेम ऑफ the post यहाँ से आप देख सकते हो, क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट चेक कर लीजिए, मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट यहाँ पर डेप्यूटेशन रहेगा, एज लिमिट यहाँ पर आपकी मैक्सिमम छप्पन साल से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए यहाँ पर आपके पास holding analogous post on regular basis या फिर with three year service in grade rendered after appointment, यहाँ पर आपके पास ये होनी चाहिए। तीसरा, with eight years sorry with eight years service in the grade rendered after appointment, तो आपके पास ये होना चाहिए। इसके अलावा and possessing the following educational qualifications and experience, यानी कि ये तो आपके पास होना ही चाहिए। साथ ही आपके पास सिविल इंजीनियरिंग की योग्यता होनी चाहिए और फाइव ईयर एक्सपीरियंस इसी में आपके पास होना चाहिए, जो कि गवर्नमेंट ऑफिस या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या फिर ऑटोनोमस बॉडी या फिर स्टेशनरी बॉडी, यानी कि इनमें से किसी डिपार्टमेंट से आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। तो दोस्तों अगर आप इसमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल हो इन इन्फॉर्मेशन के अनुसार, तो नीचे आपको यहाँ यहीं पर इसका एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल पाएगा, जो कि आपको ऑफलाइन वे में भेजना है और इसमें आपको आवेदन करने के लिए कोई एप्लीकेशन फीस भी देने की आवश्यकता नहीं है। ये पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको इसको डाउनलोड करके सभी जानकारी को एक बार चेक करके आपको ये फॉर्म फिलअप करके दिए गए एड्रेस पर भेज देना है, जो कि आपका एड्रेस यहाँ पर होने वाला है, जो कि आप यहाँ से देख सकते हो। तो दोस्तों ये थी आपकी CBI सीधी भर्ती 2020 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ Gyandev Host यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।